हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के जो है एडमिशन फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं और जो डिसीजन CUET का जनवरी में आना था उसको लेकर क्या अपडेट्स है ये हम इस वीडियोस में बात करने वाले हैं। सबसे पहले चीज़, Jamia Millia Islamia में जो है 2020 में जो कोर्सेज में एडमिशन हुए थे वो सिर्फ 10 कोर्सेज में ही एडमिशन CUET के लिए थ्रू हुआ था। बाकी सारे कोर्सेज में एडमिशन जो है जामिया का खुद का एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया था जामिया ने। लेकिन इस ईयर जो है बाकी सारे कोर्सेज में भी एडमिशन कैसे होंगे, सारे यूजी कोर्सेज की हम बात करें CUET के थ्रू होने। तो ये तो आपको क्लियर रखना है कि जो एडमिशन्स होने हैं वो CUET के थ्रू ही होने। तो इसको लेकर आप ये मत सोचिए कि चांसेस है कि जामिया एंट्रेंस टेस्ट करवाए या ना करवाए, इसके चांसेस कम हैं क्योंकि पिछली बार मौका दिया गया था कि जो है इस ईयर कुछ कोर्सेज में करवा लीजिए और जहाँ तक एडमिशन सक्सेसफुली CUET के थ्रू हो गए थे, कोई प्रॉब्लम्स नहीं आई थी। तो इस ईयर एडमिशन जो है CUET के थ्रू होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। चांसेस कम हैं कि जामिया खुद का अपना एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाए। दूसरी चीज़, क्या Eligibility Criteria रहेगा उन 10 कोर्सेज का, Eligibility Criteria क्या है, ऑलरेडी वीडियो चैनल पे अपलोड है, आप देख सकते हैं। तो जिस भी कोर्स में आप अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे लैंग्वेज कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं आपको कहूँगा आप जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन करते रहिए और लैंग्वेज की, इंग्लिश की प्रिपरेशन करते रहिए। अगर आप किसी पॉलिटिकल साइंस में जैसे करना चाहते हैं तो हो सकता है उसके लिए कंसीडर किया जाए कि पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट्स आपको डोमेन में चूज़ करना है। जैसे कि बीए ऑनर्स हिस्ट्री का Eligibility Criteria कि आपको हिस्ट्री सब्जेक्ट चूज़ करना है। लैंग्वेज कोर्सेज देखेंगे उनका Eligibility Criteria जनरल टेस्ट, हो सकता है कुछ एड ऑन भी हो जाए। अगर कुछ एड ऑन होगा तो वो भी आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। और ये सारा अपडेट जो है जहाँ तक है आपको इसी वीक में मिल जाएगा, इस वीक के एंड तक अपडेट आ जाएगा कि CUET applicable हो रहा है तो कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको चूज़ करने हैं, कोर्सेज, सारी डिटेल्स आपको इस वीक में मिल जाएगी। बाकी जैसे ही अपडेट्स आएगा वो आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.